हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो मैं इस्टेडी फीट की अनत दोस्तों आज का टॉपिक है उत्तोलत यान लीवर दोस्तों यह इन इंसिलोजी में बहुत-बहुत पूट टॉपिक है इसी क्वेस्टन जरूर पूछी जाते हैं एक यह दो क्वेस्टन जरूर होते हैं जो किसी कारे को आसानी से करने में सहायता करता है जो क्या करता है यह के बिंदू के चारूर घुमता है जो एक इस तर बिंदू के चारूर घुमता है ठीक है समाले बाजा में यह कह सकते हैं कि समाले रूप से कम बल लगाकर अधिकार करने की चंता को हिंग क्या करते हैं उत्तोल्प करते हैं उत्तुलक का प्रियों किसी होता है, कम बल लगाकर अधिक कारे करने की छंता को उत्तुलक होती है, ठीक है, यह हमारे मानो सरीर में जो है, हमारी लंबी अस्थिया उत्तुलक का कारे करती है, यह भी इंपर्डिन कोश्टन है, कि हमारे सरीर में लंबी अस्थिया किसका कारे कर एक नाला सरी में जितने भी रूवेंट्स होते हैं हमारा सरी कारी में साथ होती है तोलग में तीन चीजे कार करते हैं कौन कौन चे एक फलक्रम यानि एकसिस इस अच थीख है और एक है रसिस्टेन्स थीख ऐक फोर्स रसिस्टेन्स यानि प्रतिरोद यानि भार फोर्स्यानि बवल्स इस तीनों फलक्रम Ев Shi इस्टेंस, फोर्स, तीनों से उतुलब बनता है, तीनों हमारे उतुलब तीम प्रकार के होती है, और हमारे सरी में एक कैसे कैसे कार करती है, कहां पे होती है, सबसे पहला बात, कि हमारे सरी में जीते ने भी ज्वाइंट्स है, वो एक्सिस का कार्म करती है, यानि फलक्रम का क ठीक है? अब हमारे सरी के जो अंग है उठार का इस बहुड श्पेयंस गरहा है, वर्षा का का समझ गारे चौशा में चाहरा हो ऐना सिर्फशार गर्ला का मशनले में कि ऐना से में फलक्रम जो हूता है जो एक्षिस होता है ठीक है एक्षिस जो होता है ओऊ कहा रहता है बीच में होता है इस्छ फ्रुष आर के सिर्फ गशनmbol देनaking ज्यांने कि प्रत्र马 के ψद्छ बीच में है तो भी र आफ लिख लीज degener पिर उसके लिज अधर फिर जो अंग जिसके सामने जिसके नीचे आये वही उस प्रकार के उत्तलग में बीज में होगा जैसे कि एक के नीचे थ्री आया है तो यानि कि किस्रे प्रकार के उस तलग में फोर्स होगा बीज में बल होगा बीज में एक की नीचे वन आया है यानि कि पर्थम प्रकार के में एकसिस जो है दो कर शकते हैं झाल्च में들 कि दिने प्रवाब को थ ernst से भाद कुछ ऽकृक्त कर शकते हैं यसे थ certainty कि बताते हैं कि प्रथण प्रकाब को उटतो लग में एकसिस जो है तो भी होता है किसके बीच में और table कि टीकें बल अभार के बीच में तो यह हमारे जो प्रथम प्रकार का उत्तुलक है उस संतुलन इस्थापित करने में काम आता है तो इसी संतुलन का लिवर करते हैं प्रथम प्रकार के उत्तुलक को संतुलन का लिवर बोला जाता है इसके एक्जांपर्स हैं जिसे तराजू हो गया इसका उदारण है फोर आर्म एक्सटेंशन थे कहा यानि अगरे बाउ और अगरे बाउ में कहते है इसमेे हमारे जब फोरोर अर्म एक्सेंशन करेंगे तो वह उमारे elbow joint, जो हमारे elbow joint, जो कुहुनी की joint हो, एक्सिस का कारे करेगी, and triceps muscles जो है बल लगाने के कारे करेगी, जब मैं बूली हूं कि बल लगाने कारे हमेशा muscles करेगा, एक्सिस कारे हमेशा joints करेगा, जो अंग है अगल बगल के वो प्रत्रियों भार का काम करेगा, तो इसमें elbow joint, एक्सिस का, triceps muscles बल लगाने का, और forearm, जो हमारे थेली है, कलाई है, उस सब भाग क्या करेंगे, प्रत्रियों भार का कारे करेंगे, इस पकार, ठीक है, फुराम extension जो हमारे प्रत्रियों प्रत्रियों भार का उदाहर है, पर में ankle flexion, यह जो हमारे टखना होता है, तीक है, उसके flexion, इसमें जो होता है, ankle joint जो है, एक्सिस का कारे करेगा, टिबियर्स muscles जो है, फोर्स लगाने का का काम करेगा, प्रत्रियों का काम करेगा, इसके लगा सी एका आगे हो, पीछी जो काना, बलेबाल में इसमेंश करना, यह समें होगा, खिलो में, इदरहां हमारा प्रकार का उत्तोलग, संतुलग का लिवधी कहते हैं, अब बाद करेंगे, जीषीप्रकार के उत्लक जिसे फ़ग कालिव civic dt प्रकार के उत्तलक किसे करने हैं कैसे कर दे हैं क्योंकि इस्में जो गया是 यह authentication जो जिससी एक है ț exam के एक निछे हैं किया हो गालेशिंटेंस जो है वो बीच में होगा तो इसके उदारार क्या है इसलिए भार बल लगाने का काम करता है इसलिए दिती प्रकार को उत्तलों को बल का लिवर कहते हैं प्रत्थम प्रकार को उत्तलों को मनें क्या बताया था संतुलों का लिवर दिती प्रकार को उत्तलों के बल का लिवर तो इसके उदारार है सरवता कुछा उठाने की मसीन नीबु निचोर्टे टे कि पांजों के ऊपर की उठाना प्लैंटर फ्लैक्शन होता है इसमें किया है मारा टकने का जोड़ एकसी का कार करेगी और पास की पेसी बल लगाने का कार करेगी और एड़ी प्रतिरोज का कार बार काम करेगी इसमें किया होगा जोड़ी और बास्केट बालिबाल में पंजे से जम्प लेना इसमें कि बास्केट बालिबाल इसकार के उत्वार कने का पर तो उस समय हमारे उंगलियां नेली होगा से इकसी का ताम करेगी कॉप मसल्स जो है फोर्स का काम करेगी एड़ी रेसिस्टेंस का कारे करेगी ठीक है अब हम बात करेंगे तित्ती प्रकाय के उत्तुलग जिसे गतिकाय उत्तुलग भी करते हैं ठीक है मैंने बताया था क्या इफ ए आर यानि तीन सुबार है यानि तित्ती प्रकाय के उत्तु कि बात हम कर रहे हैं, तो किसके नीचे है या कि नीचे है, या कि नीचे है, यानि कि फोर्स हमारा बीच में होगा, यानि बीच में होगा, एक्सिस और रसिस्टेंस यानि भार के बीच में बल होगा, बीच में क्या होगा, बल होगा, तो यह जो है, तिसी प्रिकाव का के लिए इसमें हैं और दिज़ाना वेल्चे से मिठी उठाना है हमारे सरीर में कहान पायाता है आर्म फ्लैक्सन जैसे कि मैंने फुर आर्म एक्स्टेंसम के बाद की थी वप्रथर प्रकार के उत्रलग में उदार था जब आर्म को हम फ्लैक्सन करनेंगे यानि मोरेंगे उस बीच में वा गया और अग्र हाथ जो है उपर तरियोग काम किया तो इसमें आप देख सकते हैं जो एक्सिस काम कर रहा है कोहनी कर रहा है बीच में रेडियर्स तिविरोसिती पोर्स का काम कर रहा है मसल तो फोर्स बीच में हुआ और हमारे अग्र हाथ जो है उपर तरियोग क चीटर प्रकार के उत्तुलग के बारे में जीसे की प्रक्खन प्रकार के उत्तुलग के बारे में। सबसे जदा सिर्थी प्रकार का उत्तोलस दोस्तों आप इसमें से कोई सवाल पूछेगा आप कंफीज नहीं होंगे आई हो कि वीडियो आपको अच्छे समय में आ गया होगा दोस्तों नेश टापिक के लिए अप्लिक इंतिया कीजिए दोस्तों यह वीडियो आगे पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लिए जिसे जो दुमें नया वीडियो आप्लोट करूँ उसका नादे क्रिकें सबसे वीडियो आपकि मास कुदी तुमेदे से नुट इंतियो आप धूज evalu को बा privilege क्αा सुन से सब्स्तुत के लिए अंर का इंतिया क्वण कर दिए, जिसने के लिए में सबस्तुत क्नों तुत के लिए दुमें सबस्तुति हैं आपको इंतिया क Lulu 1230303030303030304031303030303015